आ जाओ बच्चों, आपको आज एक कहानी सुनाते हैं। इसका नाम है उपकार का बदला। एक दिन एक प्यासा कबूतर पानी पीने के लिए नदी के ऊपर से उड़ रहा था। पानी पीते हुए कबूतर को एक चींटी नदी में डूबती हुई दिखाई दी। उसी पल कबूतर पास के पेड़ से एक पत्ता तोड़कर ले आया और उसे चींटी के पास फेंक दिया। उसने चींटी से कहा कि तुम इस पत्ते पे चढ़ जाओ और फिर मैं इस पत्ते को अपनी चोंच में दबाकर और किनारे पर ले जाऊंगा। इस तरह उसने चींटी की जान को बचा लिया। चींटी ने कबूतर को बहुत सारा धन्यवाद दिया। एक दिन फिर क्या हुआ कि एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। चींटी जो अपने घर के पास बैठी हुई थी, उसने शिकारी को देख लिया। शिकारी पेड़ पर बैठे कबूतर पर निशाना लगा रहा था और कबूतर इस बात से अनजान था। शिकारी धीरे धीरे कबूतर की तरफ बढ़ रहा था। चींटी ने कबूतर को बचाने का निश्चय कर लिया, क्योंकि उसने भी, कबूतर ने भी चींटी की जान को बचाया था। चींटी शिकारी के पीछे पीछे गई और उसकी टांग पे जाके चुपके से काट लिया। उसी समय शिकारी की बंदूक चल गई और शिकारी का निशाना चूक गया। लेकिन सारे कबूतर सावधान हो गए और उड़ गए। चींटी के काटते ही शिकारी को बहुत तेज़ दर्द हुआ और वह वहीं ज़मीन पर बैठ गया। उसने उड़ते हुए कबूतर को देखा और उदास होकर वहाँ से चला गया। इस प्रकार चींटी ने कबूतर की जान को बचा लिया। इससे हमें यही शिक्षा मिलती है, एक अच्छा कार्य दूसरे अच्छे कार्य की वजह बनता है। बाय बाय बच्चों।